Hi guys, welcome back to our channel. और आप सब कैसे हैं? और आप सबके प्यार और आशीर्वाद के लिए दिल से धन्यवाद करती हूँ। Thank you, thank you, thank you. और दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्यार की, लव एंड रिलेशनशिप की, और जो बहुत ही फेवरेट सब्जेक्ट है मेरा। और आज हम बात करेंगे सक्सेस स्टोरी को कि किस तरीके से आप अपने रिलेशनशिप को हील कर सकते हैं। ये कहानी है राहुल की, जो है दिल्ली के रहने वाले, पर इस समय कोलकाता में सॉल्ट लेक सिटी में काम करते हैं। और इनकी एक गर्लफ्रेंड थी जिनसे इनका 2 साल पुराना रिश्ता था और इवेंचुअली पिछले साल दोनों की शादी हो गई। शादी के बाद इन दोनों के बीच में झगड़े बहुत ज़्यादा होने लगे और इनकी वाइफ रिया जो घर छोड़कर चली गई और बात यहाँ तक की आ गई कि इन दोनों का डिवोर्स तक होने वाला था। तो कहीं ना कहीं से राहुल को मेरे वीडियो मिले किसी के थ्रू, तो इन्होंने मेरे वीडियोस को देखना शुरू किया। 2-3 वीडियो जब इन्होंने देखे तो उन्होंने कुछ टेक्निक्स को यूज़ किया ऑफिस में, तो इनको सक्सेस मिली। इस बीच में इनको रिया की बहुत याद आती थी, रिया को बहुत मिस करते थे। But the thing is your nose, यानी आपका ईगो आड़े आता था। जब रिया फ़ोन नहीं करती तो मैं क्यों फ़ोन करूँ, मैं क्यों उसका ध्यान दूँ। और इन्होंने बिल्कुल इग्नोर करना शुरू कर दिया एंड बाय इग्नोर करने लगे तो चीज़ें बुरी होने लगी। और फिर आप तो जानते हैं दोस्तों, एक रिश्ते को बनाना आसान होता है पर उसे बिगाड़ना चुटकियों का खेल होता है। फिर क्या हुआ, फिर एक दिन उन्होंने मुझसे मेरा नंबर मांगा और मैंने उनसे बात की और इन्होंने अपनी सारी समस्या बताई, ठीक है। फिर पता चला कि समस्या कहाँ थी, दोनों के ईगो में प्रॉब्लम थी। शादी के बाद छोटी छोटी बातों पे कॉम्प्रोमाइज़ होने लगा, एक दूसरे का ख्याल रखना बंद हो गया, एक दूसरे से बात करना बंद कर दिया। जो लोग रात रात भर बैठकर बातें करते थे फ़ोन पर एक दूसरे से, वो 3 मिनट भी एक दूसरे से बैठकर बातें नहीं करते थे और चीज़ें ख़राब होने लगी। राहुल अपने दोस्तों के साथ ऑफिस में ज़्यादा समय बिताते थे, राधा दिन रिया के साथ समय बिताने को। अब आप दोस्तों देखते हो ना कि ये होता है रीज़न हमारे रिश्तों के ख़राब होने का। ऐसे हमारी कंडीशन ख़राब होती जाती है और फिर हम कोसते हैं कि भगवान ने मेरे साथ बुरा किया या उस लड़की ने मेरा साथ बुरा किया। तो वहाँ पर मैंने उनको प्रोग्राम के बारे में बताया, LAW OF ATTRACTION programme के बारे में, और ये अपने रिश्ते को एक मौका देना चाहते थे। बट बंदे का कॉन्फिडेंस क्या था, इस बंदे का बर्थडे था 3 महीने बाद और इसने मुझसे कहा कि मैडम मुझे आपके कोर्स पे और परमात्मा की कृपा पे इतना भरोसा है कि ये जो बर्थडे है मैं अपनी वाइफ रिया के साथ ही सेलिब्रेट करूँगा।
और उन्होंने हीलिंग स्टार्ट कर दी। और उनको जो है 55x5 method बहुत पसंद था, क्योंकि इनको लिखना बहुत पसंद था। तो उन्होंने 55x5 method use करना शुरू किया, हीलिंग शुरू की, जो सबलिमिनल मैसेजेस मैंने दिए थे इनको इन्होंने स्टार्ट किया। और हर दिन ये मेडिटेशन करते थे, 2 समय मेडिटेशन करते थे। और बंदे का डिटर्मिनेशन देख के ना मुझे उस बंदे पर बड़ा कॉन्फिडेंस था कि कोई चाहे अट्रैक्ट करे ना करे, ये जो बंदा है ना ये पक्का रिया को खींच लाएगा डोर में बंधा हुआ। क्योंकि you know what दोस्तों, जबकि आपकी वाइब्रेशन चेंज होती है ना तो आप सूरज बन जाते हो और सूरज के पास अपने आप लोग खींचे चले आते हैं। तो ठीक यही हुआ, राहुल की लाइफ में सब चीज़ें अच्छी होने लगी, वाइब्रेशनली बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करने लगे और हर दिन विजुअलाइज करने लगे। चूँकि शादी हो चुकी थी तो रिया की बहुत सारी ज्वेलरी और कपड़े थे घर में, तो ऐसे विजुअलाइज करते थे कि रिया रेडी हो रही है, ये उसको कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं। और कई बार ये चूज़ करते थे कि Riya you will wear this sari और दिस साड़ी। इस बीच में रिया से इनकी बात बिल्कुल नहीं हुई। और एक दिन क्या हुआ कि रिया का मैसेज आया इनके पास कि मुझे तुमसे बात करनी है। तो इन्होंने रिया को कॉल किया और रिया से उस दिन इनकी 4 घंटे बात हुई, जहाँ पर रिया बहुत गुस्सा थी इन पे और उन्होंने अपने दिल की सारी भड़ास इनके ऊपर उतार दी। और ये चुपचाप उस दिन सुनते रहे, सुनते रहे, सुनते रहे। और जस्ट जब 4 घंटे बात हुई, रिया ने इनको सब कुछ कह डाला जो कहना चाहती थी। उसके बाद रिया शांत हो गई। जब रिया शांत हो गई तो इन्होंने कहा कि मैं यही तो मिस करता था कि अब मुझे कौन सुनाएगा, अब मेरी गलतियों के लिए मुझे कौन कहेगा कि लो तुम अपने जूते मोजे अपनी जगह रखो। मैं तुम्हें मिस करता हूँ और तुम जैसी रिया हो मैं तुम्हें वैसा ही प्यार करता हूँ। मेरी ख़तरनाक शेरनी <laughs> मेरे दिल की रानी है। और जब इन्होंने ऐसा कहा तो रिया फूट फूट के रोने लगी। अगले दिन ये दोनों एक दूसरे से मिले और मैंने इनसे एक बात कही थी, मिलने से पहले इन्होंने मुझे फ़ोन किया था तो मैंने इनसे कहा था कि जाकर समाधान पर फोकस करना, एक दूसरे की कमियां मत गिनाना कि तुम्हारी गलती है, तुम दोषी हो, नहीं तुमसे इतनी बड़ी गलती हो गई। मैंने इनसे कहा था कि जाकर समाधान ढूंढना कि दोनों की इक्वल गलती है, अब दोनों को बिल्कुल सॉर्ट आउट करना है। एंड गेस what दोस्तों, रिया ने इनसे 10 दिन का समय मांगा था और 10 दिन के बाद रिया खुद अपना सारा बैग बैगेज लेके अपने घर वापस आ गई।
और पिछले महीने इस बंदे का बर्थडे था और इस बंदे ने अपनी वाइफ के साथ अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया था और इन्होंने मुझे पिक्चर भेजी थी। इनकी वाइफ रिया नहीं चाहती कि उनकी फ़ोटो यहाँ शेयर की जाए, इसलिए मैं आपके साथ ये स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ। और इस स्टोरी के साथ मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ दोस्तों, ज़िंदगी एक कविता नहीं है, ज़िंदगी एक कहानी है। मतलब जब हम किसी से प्यार करते हैं ना, तो हमें लगता है कि अरे बस, जैसे फिल्मों में होता है ना, शादी के बाद the end, happy marriage, but ज़िंदगी में शादी के बाद एक नई स्टार्टिंग होती है। और बड़ी लंबी कहानी है, उसे मैं अगले वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। पर आपको मैं हमेशा कहना चाहती हूँ कि आप जो चाहते हो उसे पा सकते हो, बस अपने कॉन्फिडेंस को राहुल जैसा कॉन्फिडेंस बनाओ कि मुझे पता है कि ये होगा और वही आपके साथ होगा, क्योंकि आप अपने भाग्य के निर्माता हैं। और आज के वीडियो में इतना ही। नमस्ते।